हेलो डियर स्टूडेंट्स, तो आज के इस सेशन में हम Unconformity के बारे में दोस्तों डिटेल्स डिस्कशन करेंगे। आपको पता होना चाहिए दोस्तों Unconformity पहले क्या है। ओके, Unconformity एक सरफेस है जो कि सरफेस ऑफ इरोजन को हम बोलते हैं दोस्तों, जहाँ पे दोस्तों डिपोजिशन एक्टिविटी नहीं होता है और इनके बीच में कुछ एज गैप रहेंगे। जैसे कि आप समझ सकते हैं यहाँ पे दोस्तों सेडिमेंटेशन हो रहा है, लेकिन किसी भी कारण के वजह से दोस्तों मॉर्फोलॉजिकल हो सकता है और टेक्टोनिक कारण हो सकता है। इसके कारण दोस्तों यहाँ पे डिपोजिशन अभी बंद हो रहा है। डिपोजिशन बंद होने के कारण दोस्तों क्या होगा, इरोजन हो जाएगा। इस एरिया पे दोस्तों क्या होगा, इरोजन होने लगेगा। ओके, पकड़ लीजिए दोस्तों पांच साल यहाँ पे इरोजन होने लग गया। ओके, तो ये एक इरोजनल सरफेस बन जाएगा। ये जो सरफेस है दोस्तों बहुत ही हाईली इरोजनल। उसके बाद पांच साल बाद किसी भी कारण से दोस्तों फिर से सेडिमेंटेशन यहाँ पे डिपोजिट होने लग जाएगा। तो ये जो लेयर है जहां पे दोस्तों इरोजन हुआ है, ये हमारा Unconformity सरफेस है। This is a what surface of erosion, non deposition and age gap between them. दोस्तों पूरा सिंपल सा डेफिनेशन आपको बताऊंगा और इसके अलावा मैं आपको कितने टाइप का Unconformity होते हैं, ओके, आप कैसे Unconformity को रिकॉग्नाइज कर सकते हैं, सिग्निफिकेंस क्या है दोस्तों Unconformity का, इन सभी के बारे में दोस्तों आज की क्लास में हम डिस्कशन करते हैं। तो पहले चलिए दोस्तों इंट्रोडक्शन से ही स्टार्ट करते हैं। तो आपको सबसे ज्यादा और दुनिया में जितने भी सक्सेशन देखेंगे, स्ट्रैटिग्राफी हो गया, कोई भी सक्सेशन आपको कोई ना कोई Unconformity जरूर मिलता है दोस्तों। और स्ट्रैटिग्राफी जो बाउंड्री होते हैं Unconformity के वजह से हम आसानी से इसको दोस्तों हम आइडेंटिफाई कर सकते हैं और बाउंड्री को, बाउंड्री में जितना प्रॉब्लम होता है वो दोस्तों इजीली सॉल्व कर पाते हैं। Okay, so it is the one of the most common geological feature found in the earth और इन एनी सक्सेशन। ओके, जैसे कि ये दोस्तों थोड़ा डिफरेंट है। ये क्यों डिफरेंट है मतलब बताऊंगा, क्योंकि आप फॉल्ट देखे हैं, जॉइंट देखे हैं दोस्तों, फॉल्ट देखे हैं। ये दोस्तों जियोलॉजिकल डिफॉर्मेशन के कारण, डिफरेंट डिफरेंट एनवायरनमेंट के कारण बनता है दोस्तों। लेकिन जो Unconformity है दोस्तों ये कि-, किसके कारण दोस्तों, ये सरफेस के ऊपर डिपोजिशन के कारण दोस्तों। ओके, डिपोजिशन कहाँ पे, वो भी इरोजनल सरफेस पे डिपोजिशन के कारण दोस्तों ये बना हुआ है। तो जो यहाँ पे सरफेस दोस्तों मतलब डिपोजिट हो रहे हैं, ओके, इसके कारण दोस्तों यहाँ पे डिपोजिशन और उसके अलावा इरोजन हो रहा है, उसके ऊपर फिर से डिपोजिशन होगा। तो यहाँ पे कोई भी डिफॉर्मेशन एक्टिविटी बहुत ही कम होता है, बट यहाँ पे जो डिपोजिशन होता है डिफरेंट डिफरेंट टाइम में होता है दोस्तों। इसी के वजह से दोस्तों हमारा जो Unconformity दोस्तों डेवलप होता है। Unconformities are resulted due to tectonic activity in the form of uplift, subsidence. Okay, obviously दोस्तों एक एरिया आप समझ सकते हैं, ये दोस्तों अपलिफ्ट हो गया, किसी भी एरिया दोस्तों अपलिफ्ट हो गया, तो इसके ऊपर दोस्तों पानी जो था, जो डिपोजिशन करने वाला मटेरियल था, वो दोस्तों घट जाएंगे, पानी दोस्तों चला आएगा। तो पानी अगर चला आएगा, डिपोजिशन नहीं हो पाएंगे ऑब्वियसली, तो यहाँ पे इरोजन होने लगेगा। ओके, तो इरोजन होने लगेगा। उसके ऊपर कोई भी अगर सेडिमेंट डिपोजिट हो रहा है थोड़ा बहुत लिटिल बिट, तो यहाँ पे आप कह सकते हैं दोस्तों ये अपलिफ्टमेंट के कारण, टेक्टोनिक एक्टिविटी के कारण डेफिनेटली बहुत सारे आपको Unconformity दुनिया में देखने को मिलते हैं। तो जो आप Unconformity को देखेंगे वहाँ पे क्या होगा कि एक पीरियड ऑफ नॉन डिपोजिशन होगा, जो कि बता चुका हूँ दोस्तों। यहाँ पे डिपोजिट हो रहा है, उसके बाद डिपोजिशन स्टॉप हो जाएगा, इरोजन होगा, उसके ऊपर फिर से दोस्तों आपका डिपोजिशन स्टार्ट हो जाएगा। ओके, यही है दोस्तों, this is the period of non deposition. Unconformities, this is a gap in a layer. Okay, यहाँ गैप दोस्तों टाइम गैप आप कह सकते हो। This unconformity forms when the layers of rock are removed by erosion. Obviously दोस्तों टाइम गैप होगा तो ऑब्वियसली वहाँ पे इरोजन वेदरिंग चलेगा, तो इरोजन होगा, इरोजन के सरफेस के ऊपर दोस्तों और कुछ डिपोजिशन होगा। ओके, फॉर्म मतलब कि unconformity form when a period of time passes without new deposition. दोस्तों डिपोजिशन नहीं हो रहा है इसीलिए तो इरोजन हो रहा है। ओके, तो इरोजन होगा होगा होगा, इसके ऊपर बहुत सा टाइम के बाद फिर से डिपोजिशन होगा। तो ये जो नीचे वाला सरफेस है आप देख रहे हो दोस्तों, इसको हम क्या बोलते हैं कि Unconformity बोलते हैं दोस्तों। आप देखेंगे कैसा कैसा रॉक में आपको कैसा कैसा Unconformity जनरली देखने को मिलता है। पहले आप देख सकते हैं डिफरेंट डिफरेंट रॉक, जैसे कि नीचे आप सेडिमेंट्री रॉक देख सकते हो दोस्तों। ओके, ऊपर भी सेडिमेंट्री रॉक लेयरिंग वाला रॉक आप देख सकते हो दोस्तों। ये एक Unconformity है क्योंकि नीचे मतलब जो रॉक है दोस्तों ये ओल्डर रॉक है, ये दोस्तों यंगर रॉक है। और कभी-कभी आप नीचे इग्नियस रॉक देख सकते हो दोस्तों, इग्नियस रॉक, उसके ऊपर भी सेडिमेंट्री रॉक। तो plutonic, volcanic, okay, sedimentary, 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 volcanic, plutonic, volcanic, different different rock दोस्तों Unconformity में इन्वॉल्व होता है। और आसान होता है कि कहीं पे अगर इग्नियस मटेरियल के ऊपर सेडिमेंट्री रॉक मिल रहा है तो ये डेफिनेटली क्या है दोस्तों, एक Unconformity है। उसको आइडेंटिफाई करना बहुत ही आसान होता है दोस्तों। जब एक इग्नियस मटेरियल के ऊपर, ये दोस्तों आप समझ लीजिए इग्नियस मटेरियल है, उसके ऊपर दोस्तों कोई भी सेडिमेंट्री मटेरियल अगर डिपॉजिट होगा, ओके, लेयरिंग फॉर्म ना सेडिमेंट्री, तो लेयरिंग वाला मटेरियल यहाँ पे डिपॉजिट हो रहा है, इसका मतलब ये दोस्तों यंगर है, ये दोस्तों आपका ओल्डर है, ये जो लेयर है ये आपका Unconformity लेयर है, क्योंकि इग्नियस रॉक फॉर्मेशन हुआ उसके बाद बहुत साल गया दोस्तों, उसके बाद दोस्तों यहाँ पे सेडिमेंट्री डिपॉजिट होने लगेगा। ओके, तो यही है दोस्तों हमारा सेडिमेंट्री। तो आज हम डिस्कशन करेंगे आगे दोस्तों इसके टाइप के बारे में। तो दुनिया में आपको angular unconformity, disconformity, local unconformity, non conformity, blended, para unconformity, okay, buttress unconformity, ये सब Unconformity के बारे में दोस्तों देखने को मिलेगा। ओके, दुनिया में इस, इतना ही फील्ड में, किसी भी फील्ड में जाएँगे दोस्तों ये सभी कॉमन होते हैं दोस्तों, जनरली देखने को मिलते हैं। तो पहले हम देखते हैं angular unconformity क्या है दोस्तों। यहाँ पे जो स्टाटा होता है ना, एक एंगल होता है दोस्तों, एंगल करके दोस्तों दूसरे जो स्टाटा होते हैं उसके साथ दोस्तों ज्वाइंटेड होता है। आप देख लीजिए, यहाँ पे मैं बताने की कोशिश करूँगा दोस्तों। An angular unconformity forms when rock deposited in horizontal layer is folded और tilted and then eroded. Okay, when erosion stop, a new horizontal layer is deposited on the top of the tilted. इसको समझने की कोशिश कीजिए दोस्तों। पहला जो सेंटेंस यहाँ पे क्या बताया दोस्तों, rock deposit in horizontal layer. यहाँ पे जो रॉक था दोस्तों क्या है, हॉरिजॉन्टल लेयर में ये दोस्तों डिपॉजिट हुआ था। लेकिन उसके बाद दोस्तों इस रॉक के ऊपर दोस्तों बहुत सारे टिल्टेशन, बहुत सारे स्क्वीजिंग एक्टिविटी हुआ, इसके कारण ये दोस्तों बहुत ही टिल्टेड एंगुलर ऐसे आपको देखने को मिलेगा। इसके ऊपर दोस्तों बहुत सारे इरोजन एक्टिविटी भी हुआ, देख सकते हैं इरोजनल सरफेस। इसके ऊपर फिर से दोस्तों सेडिमेंट का डिपोजिशन होने लगा। तो इस ये जो सरफेस, ये जो लाइन आप देख रहे हो, इसको हम क्या बोलते हैं दोस्तों कि हमारा क्या है, इसको बोलते हैं दोस्तों हमारा unconformity surface. When the bedding plane of older rock, these are the older rock, when the bedding plane of older rock layer are not parallel to the younger rock. दोस्तों यंगर रॉक का जो लेयर होते हैं ये से पैरेलल, लेकिन ये दोस्तों अभी ऐसे एंगुलर करके है, तो इसको इसीलिए हम क्या बोलते हैं दोस्तों, angular unconformity. आप इसको अगर देसी लैंग्वेज में समझे, समझने की कोशिश करेंगे, आप समझिए दोस्तों ये पहले ये सरफेस था, ओके, इसको दोस्तों यहाँ से प्रेशर आया, कंप्रेशन आया, तो ये क्या बन जाएगा दोस्तों, फोल्ड, फोल्ड बन जाएगा, ऐसे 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 बनेगा दोस्तों, ऐसे ऐसे फोल्डिंग बन जाएगा। ओके, आप फिर से बता रहा हूँ फोल्डिंग, ओके, ये दोस्तों फोल्डिंग। लेकिन इसके बाद दोस्तों फोल्डिंग बन, बनने के बाद दोस्तों ये इरोजन हो गया सरफेस, ये इरोजन हो गया, इरोजन होने लग गया। ओके, इसके ऊपर दोस्तों फिर से बहुत सारे स्ट्राटा यहाँ पे डिपॉजिट होने लगे, डिपॉजिट होने लगे। तो ये वाले स्ट्राटा को आप देखिए, ये वाले एरिया को आप देखने की कोशिश कीजिए, तो यहाँ पे जो स्ट्राटा है दोस्तों कैसे एंगुलर करके ऊपर वाला स्ट्राटा के साथ मतलब ज्वाइन है, तो इसी को हम क्या बोलते हैं, angular unconformity. ये, ये नॉर्मल स्ट्राटा, ये दोस्त, दोस्तों देखिए थोड़ा टिल्टेड हुआ है, तो इसको angular unconformity बोलते हैं, क्योंकि ये एंगल, एंगल करके दोस्तों ऊपर हॉरिजॉन्टल स्ट्राटा के साथ दोस्तों ज्वाइन हुआ है। angular unconformity क्यों हुआ है दोस्तों, नीचे वाले पार्ट में थोड़ा डिफॉर्मेशन एक्टिविटी हुआ है, डिफॉर्मेशन। इसको भी फील्ड में आइडेंटिफाई करना बहुत ही आसान है दोस्तों, आपको पिक्चर में जैसा भी दिख रहा है दोस्तों फील्ड में भी ऐसा ही दिखेगा। एंगल, ओके, उसके ऊपर दोस्तों हॉरिजॉन्टल स्ट्राटा, ये जनरल जो ऊपर वाला स्ट्राटा होता है ये यंगर स्ट्राटा होता है, ये दोस्तों आपका ओल्डर स्ट्राटा होता है, और ये आपका सरफेस ऑफ इरोजन और नॉन डिपोजिशन, यहाँ पे इरोजन हुआ है, इसको इसीलिए Unconformity लाइन बोलते हैं, और इस Unconformity को क्या बोलते हैं दोस्तों, angular unconformity. देन आगे देखते हैं दोस्तों डिसकन्फॉर्मिटी। डिसकन्फॉर्मिटी क्या है आप पहले समझने की कोशिश कीजिए। Layers of sediment are uplifted without folding और tilting and are eroded. Eventually the area subsides and deposition resume. Okay, तो नीचे जो लेयर आप देखेंगे ये दोस्तों आप हॉरिजॉन्टल देख रहे हैं, ओ सॉरी ऊपर जो स्टाटा आप देख रहे हैं दोस्तों हॉरिजॉन्टल देख रहे हैं, नीचे भी वही दोस्तों हॉरिजॉन्टल स्टाटा देखेंगे, लेकिन इनके बीच में कुछ दोस्तों इरोजन होगा। ओके, इसको हम डिसकॉन्फॉर्मिटी बोलते हैं। The layer on either side of the boundary are nearly horizontal. देखिए दोस्तों पूरा हॉरिजॉन्टल है, नीचे भी हॉरिजॉन्टल स्ट्राटा है, लेकिन यहाँ पे इरोजन एक हुआ है। Okay, although the rock layer look as if they are deposited continuously, a large time gap exists where the upper and lower layer meet. This gap is known as what? Disconformity. देखिए दोस्तों यहाँ पे स्टाटा ऐसे ही डिपोजिशन हो रहा है। डिपोजिशन होने के बाद दोस्तों बहुत सारे यहाँ पे बहुत सारे स्टाटा डिपोजिशन हो गया। अब दोस्तों वेदरिंग इरोजन का टाइम आ गया, वेदरिंग ये दोस्तों कर गया वेदरिंग, उसके बाद बहुत सारा टाइम चला दोस्तों वेदरिंग इरोजन, लेकिन उसके बाद दोस्तों यहाँ पे फिर से दोस्तों सेडिमेंट अक्यूमुलेशन होना चालू हो गया। तो अभी क्या है कि ये जो गैप दिखा रहा है दोस्तों ये गैप है, ओके, ये गैप है। इसका मतलब क्या है आप समझने की कोशिश कीजिए, यहाँ पे सेडिमेंट डिपोजिट हो रहा है दोस्तों और इसके बाद सेडिमेंट डिपोजिट होना बंद हो गया। सेडिमेंट डिपोजिट होना बंद होने के कारण दोस्तों ये वाला सरफेस दोस्तों इरोड कर गया है। तो आप 10 साल 20 साल 100 साल दोस्तों वेट किए, उसके बाद फिर से दोस्तों यहाँ पे सेडिमेंट डिपोजिशन हुआ है। तो ये जो लेयर, ये जो लेयर नीचे आपको बताया दोस्तों, ओके, ये जो लेयर, तो इसको हम क्या बोलते हैं, ये जो लेयर इसको हम क्या बोलते हैं, डिसकॉन्फॉर्मिटी बोलते हैं। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, एक होता है हमारा local unconformity. ये दोस्तों स्मॉल स्केल का होता है, पैरेलल टू मतलब कि जितने भी नीचे वाले स्ट्राटा होते हैं ऊपर वाले स्ट्राटा के साथ ये भी पैरेलल होते हैं, लेकिन स्मॉल स्केल होते हैं। Local unconformity is a similar to disconformity, okay, but small scale, but as the name imply it is distinctly local in extent, the time involve is short. दोस्तों ये वाला जो था डिसकॉन्फॉर्मिटी, ये दोस्तों टाइम यहाँ पे बहुत ज़्यादा था, ये टाइम गैप बहुत ज़्यादा आपको देखने को मिलेगा, लेकिन यहाँ पे दोस्तों टाइम गैप आपको थोड़ा कम ही मिलेगा। इन डिपोजिट जैसे कि 5 साल 10 साल ऐसा ही। In the deposition of continental sediment such as gravel, sand, clay, the stream may be wander back and forth across the basin of deposition. एक एरिया में दोस्तों सेडिमेंट डिपोजिशन हो रहा है ऐसे ऐसे ऐसे, लेकिन 5 साल के लिए मतलब कि वहाँ पे सूखा हो गया दोस्तों, यहाँ पे डिपोजिशन नहीं होगा, ओके, तो यहाँ पे इरोजन स्टार्ट होगा, फिर से 5 साल बाद फिर से दोस्तों डिपोजिशन स्टार्ट हो जाएगा। ओके, ये दोस्तों local unconformity जैसा ही है, जैसे कि इसको हम डिसकॉन्फॉर्मिटी को हम पैरेलल अनकॉन्फॉर्मिटी भी बोलते हैं, क्योंकि ऊपर भी पैरेलल है नीचे भी दोस्तों पैरेलल है, बट ये भी दोस्तों यहाँ पे भी ऊपर नीचे पैरेलल होगा सेम, बट ये लोकल, ओके लोकल है दोस्तों, इसीलिए इसको हम क्या बोलते हैं, local unconformity. देन आपका हो जाएगा नॉन कॉन्फॉर्मिटी। ये भी दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आपको मेनली इग्नियस एनवायरनमेंट में जनरली देखने को मिलेगा। नॉन कॉन्फॉर्मिटी का मतलब क्या है, नीचे दोस्तों आपका इग्नियस रॉक होगा, इग्नियस रॉक का माग्मा यहाँ पे आ गया, ओके, इग्नियस रॉक बन गया दोस्तों। इसके ऊपर आपका क्या हो जाएगा, कुछ सेडिमेंट्री रॉक मिलेगा दोस्तों, कुछ आपका सेडिमेंट्री रॉक आपको देखने को मिलेगा, क्योंकि इग्नियस रॉक के बाद वेदरिंग इरोजन होगा, उसके बाद दोस्तों कुछ सेडिमेंट्री डिपोजिशन भी हो सकता है। तो ये जो टाइम गैप है इसको हम बोलते हैं क्या, जो इग्नियस रॉक और सेडिमेंट्री रॉक के बीच में जो टाइम गैप है इसको हम क्या बोलते हैं दोस्तों, नॉन कन्फर्मिटी बोलते हैं। तो non conformity must be distinguish from intrusive igneous contact. The rock above a non conformity may contain fragment of older igneous rock either as readily recognized pebbles and boulder or as small fragment of recognized only the only under the microscope. देखिए दोस्तों ये इग्नियस रॉक है, ओके, इग्नियस रॉक है, इसके इग्नियस रॉक वोल्केनिज्म के कारण डेवलप हो गया। तो उसके बाद दोस्तों यहाँ पे वेदरिंग इरोजन चलने लग गया। ओके, इसके ऊपर फिर से दोस्तों सेडिमेंट्री लेयर देखिए दोस्तों, लेयरिंग लेयरिंग स्टार्ट आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा है। तो ये जो सरफेस है which is, uh, divide the igneous rock to the sedimentary rock, ये जो लाइन आप देख रहे हैं इसको हम नॉन कन्फर्मिटी बोलते हैं। इग्नियस रॉक नीचे रहेगा तो नॉन कन्फर्मिटी। ओके, यहाँ पे देखिए स्टाटा दोस्तों, अ, पैरेलल नहीं है, स्टाटा यहाँ पे क्या नहीं है दोस्तों, पैरेलल नहीं है। ओके, इसका स्टाटा तो इग्नियस रॉक में ऑब्वियसली आपको तो बेडिंग प्लेन देखने को नहीं मिलेगा, लेकिन यहाँ पे देखिए दोस्तों ये सेडिमेंट्री, ये दोस्तों यंगर होगा, ये दोस्तों आपका ओल्डर स्ट्राटा होगा। तो इग्नियस रॉक पहले डिपॉजिट किया, उसके बाद इग्नियस रॉक के ऊपर दोस्तों वेदरिंग इरोजन चलने लग गया। इस वेदरिंग इरोजन के बाद दोस्तों हमारा सेडिमेंट्री रॉक दोस्तों डिपॉजिट करेगा। तो इसको हम क्या बोलते हैं, नॉन कन्फर्मिटी। नॉन कन्फर्मिटी कब बोलेंगे दोस्तों, अगर वहां पे एक इग्नियस रॉक दोस्तों प्रेजेंट रहेगा, इग्नियस रॉक अगर वहां पे दोस्तों आपका प्रेजेंट अगर रहेगा तो उसको हम नॉन कन्फर्मिटी बोलते हैं। उसके बाद दोस्तों अभी हम डिस्कशन करेंगे blended unconformity. This is a surface of erosion may be covered by thick residual soil that grades into underlying bedrock. Younger sediment deposited above, जो यंगर होते हैं दोस्तों ऑब्वियसली एबव ही डिपॉजिट होंगे। Okay, younger sediment deposit above this erosion surface may incorporate some of the residual soil and sharp contact may be lacking. Such contact is called blended unconformity. दोस्तों यहाँ पे देखिए ये सेडिमेंट यहाँ पे डिपॉजिट हुआ है। ओके, कुछ सेडिमेंट दोस्तों यहाँ पे डिपॉजिट हुआ है दूसरे टाइम पे। तो ड्यू टू लोड एक्टिविटी, इसका जितने भी लोड के कारण दोस्तों कुछ इसका दोस्तों सेडिमेंट इधर भी चले आएंगे और इसका सेडिमेंट यहाँ पे इधर भी चले आएंगे दोस्तों। ओके, तो यहाँ पे आपको शार्प कॉन्टैक्ट दोस्तों देखने को नहीं मिलेगा। आप समझिए ये पहले डिपॉजिट हो गया, ये स्ट्राटा पहले दोस्तों डिपॉजिट हो गया, इसके ऊपर ये स्ट्राटा बहुत टाइम के बाद दोस्तों डिपॉजिट हुआ और स्ट्राटा के लोड की वजह से इसका कुछ मटेरियल दोस्तों इधर भी चले आएंगे। ओके, कुछ भी कारण से। ओके, क्योंकि एबव सरफेस इरोजन सरफेस में incorporate some of the material of residual soil, ये दोस्तों कुछ इसका मटेरियल यहाँ पे रहेगा। ओके, क्योंकि ये बी है, ये दोस्तों आप समझ लीजिए ए है।
तो ये जो बी का मटेरियल दोस्तों कहाँ आ जाएगा, ए पे, और ए का मटेरियल कुछ आ जाएगा यहाँ पे। तो इसके कारण आपको यहाँ पे शार्प कॉन्टैक्ट ठीक से यहाँ पे देखने को नहीं मिलेगा। देखिए दोस्तों यहाँ पे पहले आप जो देखते थे यहाँ पे इजीली आप शार्प कॉन्टैक्ट मिल जाए, इग्नियस रॉक सेडिमेंट्री, लेकिन इसका मटेरियल अगर इस तरफ आ जाएंगे और इनका मटेरियल दोस्तों इस तरफ नीचे की तरफ आ जाएंगे तो आपको शार्प कॉन्टैक्ट देखने को यहाँ पे नहीं मिलेगा, एक ट्रांजिशन जैसा देखने को मिलेगा। ऐसा अगर देखने को मिल रहा है शार्प कॉन्टैक्ट जहाँ पे नहीं है, ओके, तो इसको हम क्या बोलते हैं दोस्तों, ब्लेंडेड अनकॉन्फॉर्मिटी, ब्लेंडेड अनकॉन्फॉर्मिटी। अब देखिए हम डिस्कशन करेंगे पारा कॉन्फॉर्मिटी के ऊपर दोस्तों। पारा कॉन्फॉर्मिटी मतलब कि ऊपर और नीचे जितने भी होते हैं दोस्तों पूरा टोटली पैरेलल होंगे। ओके, यहाँ पे दोस्तों क्या डिस्कशन किए थे, जो हमारा डिसकॉन्फॉर्मिटी, ये भी एक पारा कॉन्फॉर्मिटी का दोस्तों टाइप है, पूरा पैरेलल ही डिपॉजिट हो रहा ऊपर नीचे, लेकिन यहाँ पे जितने इरोजन है दोस्तों इतना पैरेलल नहीं है, इसीलिए हम इसको डिसकॉन्फॉर्मिटी बोल देते हैं। लेकिन पैरेलल कॉन्फॉर्मिटी दोस्तों क्या होगा, पूरा पैरेलल होगा, ऊपर भी जित-, जितना पैरेलल नीचे भी उतना ही पैरेलल। A para sorry para conformity is a type of unconformity gap in geological system in which there is no evidence of gap in a time because this plane are above and below are gap are gap are parallel and there is no evidence of erosion. अगर यहाँ पे एविडेंस ऑफ इरोजन नहीं रहेगा तो इसको हम पारा बोलेंगे। अगर एविडेंस ऑफ इरोजन रहेगा दोस्तों इसको हम क्या बोलेंगे दोस्तों, यहाँ पे आपको बता दिया था कि डिसकन्फॉर्मिटी बोलेंगे। यहाँ पे देखिए इरोजन है, अगर इरोजन नहीं होगा तो ये भी पैरेलल टोटली, ये दोस्तों पैरेलल का एक पार्ट है, तो डिसकन्फॉर्मिटी बताया दोस्तों पैरेलल का अगर पार्ट है, क्योंकि यहाँ पे अगर डिसकन्फॉर्मिटी में क्या होता है कि इरोजन आपको देखने को मिलेगा, लेकिन यहाँ पे इतना इरोजन सरफेस देखने को नहीं मिलेगा। ओके, क्या है दोस्तों, in which there is no evidence of gap in time because the planes above and below the gap are parallel and there is no evidence of erosion. Paraconformities challenge the geologic time scale. The lack of evidence of time at the surface of underlying layer of a paraconformity, especially the lack of erosion, suggests that the long ages never occurred. इनके बीच में इतना आप समझ सकते हैं दोस्तों, specially the lack of erosion, यहाँ पे इरोजन नहीं है ना, suggest the long age never occur, यहाँ पे इतना गैप मतलब कि टाइम गैप नहीं मिलेगा दोस्तों। ओके, ये थोड़ा कंफ्यूज करता है, अगर जितना बड़ा इरोजन आपको देखने को मिलेगा उतना समझ लेना कि उतना ज़्यादा ही यहाँ पे टाइम गैप हुआ है। अगर इरोजन कम हुआ है मतलब कि बहुत ही कम टाइम यहाँ पे स्पेंड हुआ है दोस्तों, मतलब सेडिमेंट डिपोजिट हुआ हुआ दो साल एक साल दोस्तों सेडिमेंट रुक गया दोस्तों, उसके ऊपर फिर से सेडिमेंट डिपोजिट होने लगा, तो इसको हम पारा कॉन्फॉर्मिटी बोलते हैं दोस्तों। ऊपर भी नीचे भी हॉरिजॉन्टल रहते हैं यहाँ पे भी और डिसकॉन्फॉर्मिटी में भी, लेकिन वहाँ पे दोस्तों इरोजन सरफेस देखने को अच्छे से मिलेगा, लेकिन यहाँ पे दोस्तों इरोजनल सरफेस आपको अच्छे से देखने को नहीं मिलेगा। वहाँ पे मिलेगा जो डिसकॉन्फॉर्मिटी पे ऐसे ऐसे आपको देखिए दोस्तों ये वाला एरिया इरोजनल सरफेस देखने को मिल रहा है, लेकिन यहाँ पे आपको इरोजनल सरफेस इतना अच्छे से देखने को नहीं मिलेगा। बस इतना ही दोस्तों।
तो इसके बाद हम डिस्कशन करेंगे ब्यूट्रेस Unconformity के ऊपर दोस्तों। A buttress unconformity is when younger bed is deposited against older strata, thus influencing its bedding structure. दोस्तों ये यंग मतलब कि जो ओल्डर स्ट्राटा है ऐसे डिपॉजिट होता है। अब यंगर स्ट्राटा कैसे डिपॉजिट होंगे दोस्तों, इसके हिसाब से नहीं होंगे। ओके, ये एंगुलर जैसा दिख रहा है लेकिन उसके हिसाब से नहीं हो रहे हैं। ओके, क्योंकि डिफरेंट करंट एक्टिविटी कह सकते हो दोस्तों। ओके, एंगुलर नहीं है, एंगुलर दोस्तों क्या होगा कि पहले फोल्ड होगा, नीचे डिफॉर्मेशन होगा दोस्तों, यहाँ पे डिफॉर्मेशन होगा, डिफॉर्मेशन के ऊपर अगर सेडिमेंट हो रहा है तो एंगुलर जब दिखेगा दोस्तों उसको एंगुलर बोलेंगे। लेकिन ब्यूट्रेस में क्या होता है, यहाँ पे नीचे डिफॉर्मेशन नहीं है, नीचे ऑलरेडी स्ट्राटा दोस्तों ऐसा है और जो ऊपर वाला स्ट्राटा होगा दोस्तों ऐसा डिपोजिट होगा। तो इसको क्या बोलेंगे, buttress unconformity is when younger bedding, younger bedding is deposited against older strata, इसके against older strata thus influencing its bedding structure. दोस्तों इसका बेडिंग स्ट्रक्चर ऐसा है और इसका बेडिंग स्ट्रक्चर ऐसा है, तो ये है हमारा ब्यूट्रेस Unconformity. अब देखेंगे दोस्तों रिकॉग्नाइज कैसे करेंगे अनकॉन्फॉर्मिटीज को। सिंपल सा रिकॉग्नाइज, आउटक्रॉप पैटर्न को स्टडी करना है, ओके, फील्ड में दोस्तों मैप में, और नहीं तो दोस्तों फील्ड में यंगर स्ट्राटा ओल्डर स्ट्राटा को आपको देखना है। रोड कहीं पे कट हो रहा है दोस्तों, ओके, क्वेरी आउटक्रॉप आपको अगर मिल गया Unconformity आप डेफिनेटली आइडेंटिफाई कर सकते हैं दोस्तों। वर्टिकल सेक्शन को आपको ऑब्जर्व करना पड़ेगा, लैक ऑफ अगर पैरेललिज्म नहीं रहा सेडिमेंट स्ट्राटा के ऊपर, ओके, एंगुलरिटी कॉन्टैक्ट अगर कहीं पे आ, मतलब कि अच्छे से देखने को नहीं मिल रहा है, एज गैप देखने को मिल रहा है, तो डेफिनेटली आपको वहाँ पे Unconformity देखने को मिल जाएगा दोस्तों। पैलेंटोलॉजिकल रिकॉर्ड, इसका मतलब दोस्तों आप देखिए इस एरिया पे कुछ फॉसिल होंगे दोस्तों, जैसे कि आपका पालियोजोइक फॉसिल जो कि इनवर्टिब्रेट, और यहाँ पे दोस्तों आपको कुछ वर्टिब्रेट मिल रहे हैं, तो इसका मतलब इस यहाँ पे थोड़ा बहुत टाइम गैप हुआ होगा दोस्तों। तो आप पैलेंटोलॉजिकल फॉसिल रिकॉर्ड को देख के दोस्तों आप डेफिनेटली मतलब कि Unconformity को आप आइडेंटिफाई कर सकते हो। Recognition of unconformity can be presence of conglomerate. दोस्तों मेनली कॉन्ग्लोमरेट होते हैं, जैसे कि विंध्यन एरिया में दोस्तों कॉन्ग्लोमरेटिक सैंडस्टोन आपको देखने को मिलता है, ओके, अपर विंध्यन फॉर्मेशन में, तो कॉन्ग्लोमरेट की वजह से भी आप Unconformity को आसानी से आइडेंटिफाई कर सकते हो दोस्तों। इसके बाद आएगा सिग्निफिकेंस ऑफ Unconformity. दोस्तों डायरेक्टली पता लग जाएगा कि ओल्डर बेड यंगर बेड के ऊपर दोस्तों आपको आसानी से आइडिया मिल जाएगा दोस्तों। स्टेनोस प्रिंसिपल जो होता है ओरिजिन, ओरिजिनल हॉरिजॉन्टलिटी, उसके ऊपर दोस्तों प्रूफ मिल जाता है दोस्तों, ओके। और present is the key to the past दोस्तों, आप जितना भी ओल्डर रॉक को स्टडी करेंगे दोस्तों आपको पास्ट के बारे में आइडिया मिल जाएगा, कैसे डिफॉर्मेशन हुआ है, कैसे इरोजनल सरफेस फॉर्मेशन हुआ है, ओके। एज गैप आपको मिल जाएगा।
बस a disconformity is an ancient surface of erosion between the layers that are parallel. The upper layer are deposited at top, top the erosion surface, so we can step back in a time of removing them. Okay, दोस्तों यहाँ पे आपको इतना याद रखना है कि सिग्निफिकेंस ऑफ अनकॉन्फॉर्मिटीज में आपको क्या-क्या याद रखना है दोस्तों। एज गैप, एज गैप होता है। ओके, ओल्डर यंगर आप स्ट्राटा डिटरमिन कर सकते हो दोस्तों, ओल्डर एंड यंगर। जो टॉप में रहता है उसको हम ओल्डर और जो बिलो रहता है दोस्तों उसको हम यंगर बोलते हैं। जो स्टेनस प्रिंसिपल है, जो लेटरल कंटिन्यूटी वाला प्रिंसिपल है, आप यहाँ पे दोस्तों ऑब्जर्व आसानी से कर सकते हो। ओके, और जो ओरिजिनल हॉरिजॉन्टलिटी होता है दोस्तों, जब स्ट्राटा डिपॉजिट होता है टोटली होराइजन से ही पूरा स्ट्राटा दोस्तों डिपॉजिट होता है। स्टेनस प्रिंसिपल को आप यहाँ पे दोस्तों अप्लाई कर सकते हो। और, और दोस्तों जब इग्नियस रॉक होगा तो वहाँ पे दोस्तों नॉन कन्फर्मिटी डेवलप होगा, आप आसानी से उसको आइडेंटिफाई कर सकते हो दोस्तों ओल्डर एंड यंगर स्ट्राटा के। और वहाँ पे दोस्तों सेडिमेंटेशन रेट भी आप कैलकुलेट कर सकते हो, क्योंकि नॉन कन्फर्मिटी में क्या होता है, प्योरली इग्नियस बेसमेंट होता है, इसके ऊपर कितना अमाउंट ऑफ सेडिमेंट दोस्तों है ओवरलाई हुआ है, उस, उसी हिसाब से आप सेडिमेंटेशन रेट आप कैलकुलेट कर सकते हो दोस्तों। ओके, तो आपको पता है दोस्तों अनकन्फर्मिटी आर इरोजनल और नॉन डिपोजिशनल ब्रेक, सीक्वेंस में थोड़ा ब्रेक हो जाता है दोस्तों। अगर सीक्वेंस में ब्रेक नहीं होगा तो उसको हम कन्फर्मिटी बोलते हैं, अगर ब्रेक हो जाएगा तो उसको हम अनकन्फर्मिटी बोलते हैं। ओके, यहाँ पे आपको बहुत सारे ओरिजिन के बारे में पता लग जाएगा, डिपोजिशन रेट, मतलब डिपोजिशन रेट कैसा हो रहा है दोस्तों। ओके, टेक्टोनिक एक्टिविटी के बारे में पता लग जाएगा दोस्तों, पालियो एनवायरनमेंट कंडीशन आप आसानी से यहाँ से बहुत कुछ डाटा मिल जाएगा दोस्तों यहाँ पे। Okay, older strata younger strata, उसी के बारे में बहुत कुछ आइडिया, अ, मिलेगा। ओके, तो यही था दोस्तों आपका मतलब कि अनकन्फर्मिटी। प्लीज़ इसके बारे में थोड़ा याद रख लेना, ब्रूट्रेस क्या है, पारा अनकन्फर्मिटी क्या है, ब्लेंडेड क्या है दोस्तों, नॉन कन्फर्मिटी क्या है। ओके, सिग्निफिकेंस से इतना क्वेश्चन नहीं आएगा, लेकिन जानने के लिए, क्योंकि GSI, GSI में आपको भी नोट लिखना है दोस्तों। ओके, तो बस यही है। Thank you all of you guys, thank you. तो थोड़ा इसको रिवाइज कर लेना।